Season four episode three start होता है और हमें वॉल्टर अपने लैब में आए। वो जब लैब में आता है और ऊपर देखता है तो वहाँ कैमरे वॉल्टर को गुस्सा आ जाता है और वो कैमरे की तरफ फिंगर करता है। नेक्स्ट सीन में Skyler वॉल्टर के घर आई हुई होती है। वॉल्टर उसके कॉल्स उठा नहीं रहा होता दो दिन से, तो Skyler परेशान होकर उसके घर में वो जब उसके दरवाज़ा खटखटाती है फिर भी वॉल्टर दरवाज़ा नहीं खोल रहा होता। फिर वो वॉल्टर के जो सेल होता है उस पर कॉल करती है और उसे वो सुनाई देता है और वो बोलती है मुझे तुम्हारा अब सेल सुनाई दे गया, तुम घर पर ही हो। तो फिर वॉल्टर दरवाज़ा खोलता है पर वो थोड़ा सा ही खोलता है। वो उसे बोलती है कि कार वॉश के बारे में हमें बात करनी है। वो उसे कटाने वाला होता है पर उसको उसका आग दिख जाती है। माइक जब वॉल्टर को मारता है तब उसकी आग सूझ जाती है और वो Skyler देख लेती है। Skyler फिर घर में आती है। फिर वॉल्टर उसे बताता है कि मुझे सिर्फ उतना ही काम नहीं है, मेरे बहुत सारा इश्यूज मेरे चल रहे हैं मेरे वर्क रिलेटेड, इसलिए मैं अभी कार वॉश के बारे में बात नहीं कर सकता। Skyler को लगता है कि वॉल्टर बहुत बड़े डेंजर में है। फिर वो उसे बोलती है कि तुम्हें कोई भी डेंजर हो तो हम डायरेक्टली पुलिस के पास जा सकते हैं, तुम उन्हें सब सच बता सकते हो और हम इससे निकल सकते हैं। वॉल्टर बोलता है कि एक माइनर इंसिडेंट था, ऐसा कुछ भी डरने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। फिर वो बताता है कि मेरे एसोसिएट के साथ मैं बार में था और फिर हमारा झगड़ा हो गया और ये बार फाइट के वजह से ये मुझे इंजरी हुई है। फिर वो बोलती है कि क्या तुम बार फाइट में थे? उसे वो अम्यूजिंग लगता है। वो वॉल्टर को जख्मों पर पीस लगाने के लिए बोलती है। नेक्स्ट सीन में हमें मरी घर देखती हुई दिख, वो बहुत सारे घर देख रही होती है और वहाँ जाकर रिफ्रेशमेंट्स लेती है। वहाँ की चीज़ें चोरी करने तो उसे आदत होती है, तो यहाँ से भी वो चोरी कर रही है। वो हमेशा एक नई स्टोरी मेकअप करती है। वो एक आदमी के पास होती है, उसे बोलती है कि मेरा डिवोर्स हो चुका है, मेरा एक बच्चा है, स्टोरी ही वो बना लेती है। जब वो घर आती है तो हैंग ने उससे चिटोस मांग पर वो फ्रिटोस लेके आती है। वो जो काम उसे दिया जाता है वो सही से नहीं करती और बहुत जगह वो फिरती रहती है। फिर जेसी और वॉल्टर लैब में होते हैं तो जेसी उससे पूछता है कि क्या तुम्हें कुछ घूमने वगैरह जाना है, एक गो कार्ट्स की जगह है जहां हम जा सकते हैं। फिर वॉल्टर उसे मना कर देता है। वॉल्टर बोलता है कि मेरी एक मीटिंग है। फिर जेसी उससे बोलता है कि तुम्हें आदत हो जाएगी मार खाने की, उसकी आंख देखकर वो बोल रहा होता है। फिर Skyler, वॉल्टर और सॉल वॉल्टर के ही घर पर डिस्कस कर सॉल उनको बता रहा होता है कि अब तुम्हें नेल सैलून बाय कर, वो एक बहुत ही अच्छा बिजनेस है और इसको तुम आसानी से हैंडल भी कर सकोगे। फिर वो बोलता है कि जो तुम कार वॉश लेने वाले थे वो तो अब हो ही नहीं रहा, वो नेगोशिएट करने के लिए रेडी नहीं है। तो वॉल्टर बोलता है कि हमें कार वॉश ही लेना है, पर बहुत सारे कार वॉश हो गए इस एरिया में तो हम वो ले सकते हैं। पर Skyler उसे बोलती है कि नहीं, हमें यही कार वॉश लेना है क्योंकि उसने तुम्हें कुछ तुम्हारे बारे में कुछ गलत बातें बोली। उसने बोला कि वॉल्टर ने अपनी बीवी को भेजा, वो मर्द नहीं है। वॉल्टर भी इस पर गुस्सा हो जाता है और बोलता है कि कार वॉश बाय करना है। फिर Skyler सॉल से बोलती है कि उसको सिर्फ एक मोटिवेशन चाहिए। तो सॉल को बड़ा अच्छा लगता है कि Skyler मोटिवेशन की बात कर रही है। फिर वो बोलता है कि हम वहाँ एक टैक्स एम्प्लॉय भेजेंगे और वो उसको परेशान कर देगी, तो उसको वो सेल करना ही पड़ेगा। तो Skyler बोलती है हमें वो अटेंशन नहीं चाहिए, अगर वो टैक्स एम्प्लॉय हमारे पीछे पड़ गई तो एक प्रॉब्लम हो सकता है। फिर वो बोलता है कि हम वहाँ इमिग्रेंट्स काम करते हैं तो हम रेट डलवा सकते हैं, इमिग्रेंट्स को काम देने के लिए उसको भी प्रेशर उस पर डाल सकते और वो जेल में जा सकता। Skyler उसको भी ना बोल देती है। फिर सॉल बोलता है कि हम वहाँ जाकर उसको धमकी दे के आएंगे, हम बोलेंगे कि तुम्हारे पास इतना अच्छा बढ़िया प्लेस है, अगर इसको आग लग गई तो बहुत ही बुरा होगा। Skyler बोलती है ऐसा वायलेंट वे हमें नहीं चाहिए, हमें किसी को हर्ट नहीं करना है। वॉल्टर से भी पूछती है, वॉल्टर एक सेकंड स्टॉप लेता है और फिर नहीं बोलता। वॉल्टर को एक्चुअल में आइडिया कंसिडरेबल लगता है। फिर सॉल ऑप्शन से रन आउट हो जाता है और वही फ्रस्ट्रेशन में बैठ जाता है। फिर मरी हमें और एक घर में दिखाई गई है। वो एक शो पीस देख रही होती है जिसमें हर स्टेट के लिए एक स्पून होता है। वह फिफ्टी स्टेट के फिफ्टी स्पून्स होते हैं। फिर मरी उस रियल एस्टेट एजेंट को बोलती है कि मेरे हस्बैंड से मैं अब डिवोर्स ले रही हूँ। वो ये भी बोलती है कि मैं और मेरे हस्बैंड नासा में थे। वो बहुत ही स्टोरीज मेकअप करती है और फिर वहाँ से जाती है। पर जब रियल एस्टेट एजेंट घर साफ कर रही होती है तो उसे दिखता है कि वो फिफ्टी स्टेट के फिफ्टी स्पून्स थे, उसमें से एक स्पून गायब है, वो मरी ने लिया हुआ होता है। जेसी जब घर आता है पर तब भी उसके घर में वो कंटिन्यू करता है पार्टी करना। अब बहुत सारे स्ट्रेंजर्स भी होते हैं उसके घर में। मरी फिर और एक घर में हमें दिखाई गई है। वो फिर से एक नई स्टोरी मेकअप करती कि मेरे हस्बैंड इलस्ट्रेटर है और हम लंदन में वगैरह रहते थे। उसके बाद वो जो रियल एस्टेट होती है प्रीवियस प्रॉपर्टी की, वो वहाँ आ जाती है। वो उसे स्टॉप करती है और बोलती है कि मैंने पुलिस बुलाई है। जब वो उसकी पर्स लेती है तो उसमें से जिस घर में अब वो होती है उस घर में से उसने एक फ्रेम चुराई होती। फिर हैंक को वो कॉल करती है, उसको हेल्प चाहिए होती है। हैंक नाराज़ हो जाता है और बोलता है मेरे साथ ऐसा मत करो। फिर वो रोने लग जाती है तो वो बोलता है कि मैं तुम्हारे लिए किसी को भेजता हूँ और तुम सिर्फ वहाँ बैठी रहो। फिर हैंक उसके फ्रेंड को बोलता है, उसका फ्रेंड जाकर सब सॉर्ट आउट करता है और मरी को लेकर आ जाता है। मरी वही रोने लगती। Skyler जब डिशेस कर रही होती है तो उसे आइडिया आता है। फिर वो सॉल को कॉल कर कर एक आदमी को उस कार वॉश पर भे-, भेजती है। कार वॉश के ओनर से वो बात करते हमें दिखता है।
वो सॉइल के टेस्टिंग कर रहे होते हैं, सॉइल के अंडरग्राउंड वाटर की टेस्टिंग कर रहे होते हैं। फिर वो उसे बोलता है कि तुम्हारा जो फिल्ट्रेशन सिस्टम है वो सही से काम नहीं कर रहा, इससे अंडरग्राउंड वाटर भी पोल्यूटेड हो रहा है और तुम्हें वो पूरा रिप्लेस करना होगा। वो 200 के के लिए होता तो, तो ओनर उसे बोलता है कि अब से मैं केयर लूँगा और ये फिर से नहीं हो, पर वो बोलता है कि तुम्हें शट डाउन करना पड़ेगा या तुम्हें वो रिप्लेस करना पड़ेगा। फिर वो बोल गवर्नमेंट तुम्हें अलाउड ही नहीं करती तुम्हारा ऑपरेशन कंटिन्यू करने के लिए, ये रूल्स में नहीं है। फिर वो ओनर रूल्स पूछता है। फिर Skyler उससे फ़ोन पर बात कर रही होती, एयरबेस में बात कर रही होती है। Skyler सब जो वायलेशंस होते हैं वो समझाती है और फिर ये सीन यही ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट सीन में हमें हैंक से मिलने उसका फ्रेंड आया हुआ होता है। हैंक के पास जब वो आता है तो वो फिर से जोक करता है कि अब क्या मरी ने बैंक लूटा। फिर हैंक का फ्रेंड वहाँ बैठता है और उसे बोलता है कि मैं एक केस पर काम कर रहा हूँ जो ड्रग रिलेटेड है। वो जो उसको फाइल देता है वो होती है गेल की नोटबुक। वो फिर उसे बताता है कि तुम एक अथॉरिटी हो, इसलिए मैंने तुम्हें यह सब दी है। हैंक बोलता है कि तुम्हें इस चैरिटी करने की ज़रूरत नहीं, तुम मुझे एक फेवर कर रहे हो और इसकी तुम्हें ज़रूरत नहीं है। तो उसका फ्रेंड उसे बोलता है अगर मैंने दूसरे किसी को दिखाई तो ये तुम्हारा केस बन जाएगा, ये मुझे मेरे लिए चाहिए, इसलिए वो डीईए को ये केस नहीं देने वाला होता है। तो हैंक उसे मदद करने के लिए उससे वो नोटबुक ले लेता है। फिर हमें Skyler और वॉल्टर घर में दिखाए गए हैं और वो फ़ोन रिंग करने के लिए वेट कर रहे होते हैं। उन्हें लगता है कि कार वॉश वाले का अब कॉल आने वाला है। वॉल्टर Skyler से बोलता है कि अच्छा ट्राई था पर मुझे नहीं लगता कि ये वर्क करेगा। फिर तभी कॉल आ जाता है। फिर Skyler उसे बोलती है कि मैंने तुम्हें जो ऑफ़र दी थी फर्स्टली 879 के के, अब मैं वो वो ऑफ़र फिर से वापस, मुझे अब तुम्हें सिर्फ 800 के देने हैं, मैं तुम्हें इतने ज़्यादा पैसे अब नहीं दे सकती क्योंकि मार्केट भी डाउन है। और फिर वो फ़ोन रख देती है। वॉल्टर फिर उस पर ज़रा गुस्सा हो जाता है कि ये अच्छी ऑफ़र, अब वो कॉल नहीं करने वाला। पर Skyler उसे बोलती है कि वो कॉल करेगा और फिर से उसका कॉल आ जाता है। जेसी को अपने घर में साइलेंस अच्छा नहीं लगता, सब सो रहे होते हैं तो सबको बोलता है कि किसको पैसे चाहिए और वो वहाँ से पैसे उड़ा देता है और फिर से पार्टी स्टार्ट करने की कोशिश करता है। फिर Skyler और वॉल्टर सेलिब्रेशन कर रहे होते हैं। जो शैम्पेन होती है तो वॉल्टर बोलता है कि ये थ्री हंड्रेड डॉलर्स की है। तो Skyler उसे बोलती है कि ऐसा नहीं चले, तू कुछ भी बाय नहीं कर। जी Skyler उसे बोलती है कि हमें हर डिटेल्स का ध्यान रख, हम ऐसे अगर डिटेल्स का ध्यान नहीं रखेंगे और ऐसे कुछ भी करेंगे तो हम पकड़े जा सकते हैं, डिटेल्स से ही लोग पकड़े जाते हैं। पर फिर वो वॉल्टर को बोलती है हमें सबूत तो मिटाना है, इसलिए फिर वो चीयर्स करते हैं और शैम्पेन पीते हैं। फिर हमें हैंक गेल की नोटबुक देखते हुए दिखता है। अब वो उसमें इंटरेस्ट लेने लगता है। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।